हेलो दोस्तों, जय हिंद। अगले क्लास में हम लोग पढ़े थे कि वास्तविक त्रिभुज के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे फिर वास्तविक संख्या के बारे में, जो क्लास दस से रिलेटेड बातें रहती हैं। ऐसे सब क्लास में सेवन, सिक्स और नाइन, एट सब में रहता है। पहले पहला अध्याय जो होता है वास्तविक संख्या। पहले संख्या जान लेते हैं। संख्या क्या है? संख्या एक अंदाज है जो प्रश्नों के को निर्देशित करते हैं कि किसी समूह में कितने वस्तुएँ शामिल है और उस वस्तुओं को अंकित करने के लिए जिस संकेत का हम लोग प्रयोग करते हैं, व्यवहार करते हैं, वो संकेत विभिन्न प्रकार के होते हैं। संसार में विभिन्न के संकेत है, जैसे हमारे यहाँ हिंदू अरबी संकेत है, इसके बाद शुद्ध हिंदी वाले संकेत है, इसके बाद रोमन पद्धति है, तो बहुत सारे पद्धति है। इन सबको बाद में पढ़ेंगे ये सब क्या है। पहले संख्या अंक उसे ही कहते हैं। संख्या अंक एक ऐसा संकेत, एक संकेत है जो किसी समूह में स्थित वस्तुओं को अंकित करते हैं। संख्या अंक के समूह ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, नौ तक, सॉरी नौ तक होते हैं। ठीक है ना। जो हमारे इसको हिंदू अरबी कहते हैं, अर्थात हिंदू अरबी इसलिए इसको कहते हैं कि दस नौ तक के संख्या तो अरब वाले ने खोज लिए थे, लेकिन एक ज़ीरो जो है नहीं खोज पाए थे। तो हमारे ही हिंदुस्तान के माने पश्चिमी वाले नहीं खोज पाए, तो हमारे पूर्वी देश के कि भारत के ही एक बहुत बड़े गणितज्ञ हुआ जिसका नाम हुआ आर्यभट्ट। उन्होंने शून्य का दिया इस सारे संसार को। भाई शून्य से चालू कर सकते हैं आप किसी भी चीज़ को शून्य, इससे आगे लिखना लोग सीखते हैं। इसके बाद आइए संख्या। संख्या के दो पार्ट हो जाते हैं, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या। वास्तविक संख्या के दो पार्ट होते हैं, एक होते हैं परिमेय, एक अपरिमेय। वास्तविक संख्या को इंग्लिश में रियल नंबर कहते हैं, परिमेय को रेशनल नंबर, अपरिमेय को इरेशनल नंबर कहते हैं। अब आइए परिमेय पर। परिमेय का दो भाग हो जाते हैं, पूर्णांक भिन्न, ऋणात्मक हो जाते हैं। पूर्णांक के तीन पार्ट हो जाते हैं, इंटीजर जिसको इंग्लिश में कहते हैं, ऋणात्मक इंटीजर अथी माने इसको निगेटिव इंटीजर कहते हैं, ऋणात्मक पूर्णांक को, इसको शून्य कहते हैं, जेड ई आर ओ ज़ीरो इसको कहते हैं, इसको धनात्मक कहते हैं माने पॉजिटिव इंटीजर। इसके बाद अब आइए भिन्न पर। भिन्न के दो भाग हो जाते हैं, एक होता है दशमलव भिन्न, एक होता है साधारण भिन्न। दशमलव भिन्न वही पॉइंट में जो लिखा जाता है, बाद में दशमलव की एक अलग से वीडियो बना देंगे, साधारण भिन्न का भी अलग से बना देंगे, यानी कि पूर्णांक का भी एक अलग से बनाएँगे। इसका भी पूर्णांक में इसमें आगे संख्या रेखा, फिर कैसे पूर्णांक ऋणात्मक है तो इसको कैसे समझेंगे कि ऋणात्मक में होगा, कैसे लिख कि ऋणात्मक होगा, कैसे हम समझते हैं कि ऋणात्मक है, सारे बात को हमारा इस, और ये समझ लीजिए इसको हिंदू अरबिक पद्धति कहते हैं।
और क्यों कहते हैं वो बता दिए कि अरब वाले ने यहाँ तक खोज लिए थे, हिंदुस्तान वाले ने ज़ीरो खोज लिया, इसलिए इसको कहा गया हिंदू अरबिक पद्धति। इसके बाद अगले से हम लोग पढ़ेंगे जितने सारे होंगे वास्तविक संख्या से रिलेटेड बातें दस के, क्लास दस के पहले चैप्टर के वो सारे बातें हम लोग पढ़ेंगे और उनमें जो जो चीज़ होगा वो सारे चीज़ को हम लोग एक साथ मिल के सॉल्व करना चाहेंगे और सॉल्व कर लेंगे। इसके बाद अतिरिक्त हम त्रिभुज का जो बताए थे कि फार्मूला सब कैसे निकलते हैं, इसको कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकलेगा या हम कैसे समझ जाएंगे ये निकल जाएगा, ये सारे बातें इनके त्रिभुज के लिए अलग से वीडियो कल से बनाया जाएगा और वो अपलोडिंग आपके इसी चैनल पर कर दिया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।